वेल हेलो फ्राइच आज में वीडियो पर अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ दियो वाली का लाइट तो यह है होम डिलेट का और इसका प्राइज एरांड वान था पेको फाइब का तो अभी इसको खोल के देखते हैं तो यहाँ पर देख लिजिए यहाँ पेको फाइब और एक पेकेट में डो लाइट है जिस्ट और आजीब लगाई एक लाइट है और एक लाइट है बुढ़ाओट टो डियरेक्ट दे दिया तो यह मैंने खोला था और मिने ऐसे दो बोक्स और किया मतलाब कि ड़सपीश होगा मेरा पस्ट टोटेल एसे और मैंने सोचा था ड़सपीश जादा होगा बिल्लिंग के लिए बाठ यह काफी कम पर गया और भी चाहिए बिल्लिंग के लिए इतना में नहीं होता है तो इस बार डश्पीश लागर देखना पड़ेगा कैसे काम होता है तो यह कुछ इस टैप का है देख लीजिए तो यहां पर देख सकता है इसका जो लेंग्ट है वह है 157 इंस्ट हो समझ लेजिए और 157 होने से यह 11 फूट का उपर है यह सब लाइट मीटर में काउंट होता है तो इतना नहीं बटा तो इसको आदे तो 5 मिटर से थोड़ा कम होगा तो यह कुछ इस टेप का एकदम छोटा लगता है देखने में में काफी छोटा लगता है और लाइट यहां पर काफी कम है कि इसको भी जलाके देखना पड़ेगा इसका कैसा लाइट होता है सोगस यहां पर देख लीजिए मैंने यह लाइट लगए और यहां पर देख लेड़े कितना सारा है नंबर ओफ लाइट एक डो टीन चार पाट चैसाथ आट नौट कि 16 पी से लाइट एक में तो उसका लाइट भी काफी ज़्यादा यहां पर पकरने से समाझ में आता है बाट यह चीज का में कौन से की LED नहीं है तो अगर LED होता तो यह पावर कंजक्शन बोर्ट कम करता तो फेरी लाइट का पावर कंजक्शन बोर्ट कम होता है वहां पर कि तो यहां पर देख लीजिए कि शोगस में आपको एक चीज बतना चाटाओ कि यह लाइट आपका उपर है कि आपको अगर मार्केट पे मिला सस्टा में तो ले सकते आप मैं आपको सजेस्ट करूंगा होल्चल से ले लीजिए तो यह उटना भी भेलू फोर मनी नहीं है जैसा सोच्टे हो तो इतना भी इनका मिलता है बस बिल्दिंग से फास्ट फ्लोटे टोबर करेंगा और जादा नहीं एकड़म नीचे से यह लाइट नहीं आएगा और बाजार पे साइट थाइव मीटर होता या ठी मीटर होता है वह मुझे भी नहीं पाटा बाजार में ज वाय जैसा बाइबाइ!